इस वीडियो में हम बात करेंगे अनाइनिक अडेशन पॉलिमराइजेशन के अनाइनिक अडेशन के मेकानिजम के लिए हमारे पास थी स्टेप्स इनवाल्व होते हैं first one is chain initiation step, second one is chain propagation step and third one is chain termination step इस mechanism को proceed करने से पहले हम देख लेते हैं कि इस addition polymerization में हमें किन चीजों की जुरुरत पढ़ने वाली है इसमें हमें एक unsaturated compound की जुरुरत पढ़ने वाली है जैसे कि alkene या फिर उसके कुछ derivatives इस alkene के साथ हमें additionally एक electron withdrawing group attached चाहिए जिसे कि यहां में XA डिनोत करूंगी इसका होना बहुत जरूरी है क्योंकि यही इसको proceed करने में help out करेगा second requirement हमारे पस यह है कि हमें एक initiator चाहिए जो कि एक strong base होना चाहिए इस reaction को start करने के लिए इस reaction के mechanism की तरफ बढ़ते हैं first step है मेरे पस chain initiation step यहां पर मेरे पास जो NANS2 है जो कि यहां पर एक strong base मैंने लिया है वो attack करेगा monomer के उपर जो कि double bonded system है मैंने लिया है और उस double bonded system के साथ मेरे पास यहां पर electron withdrawing group भी attached है इस electron withdrawing group के ऊपर जो मेरे पास strong base है वो इसके double bonded system पे आके attack करेगा जैसे कि मैं यहां देख सकती हूं कि NANS2 मेरे पास strong bond है वह वहां से मेरे पास जो alkyne है उसके पास आके attack करने वाला है अटेक करने के बाद यह मेरे पास बनाएगा NH2 CH2 single bond CH negative एक H positive जो है वो चला जाएगा CH2 के पास और CH के पास क्योंकि उसने इस base ने hydrogen को abstract कर लिया है तो मेरे पास carbon के ऊपर negative charge आ जाएगा और साथ ही साथ यहां पर X वैसे का वैसे ही रहेगा second step है chain propagation step chain propagation step में जो हमारे पास carbonine बनके आया है यह carbonine आगे जो मेरे पास monomer है उसके double bond पर जाके attack करेगा तो यहां पर जो मेरे पास carbonine बनके आया था जैसे कि मैं देख सकती हूँ कि यहां पर carbon के ऊपर negative charge है यह अब attack करेगा मेरे पास जो monomer available है जब यह attack करेगा monomer के ऊपर तो एक chain बनेगी जैसे कि यहां पर मैंने एक chain बनाई है NH2, CH2, CHX, CH2 single bond CH के ऊपर negative charge है और उसके साथ Na positive as solvent के में पड़ा हुआ है वो as such ऐसे के ऐसे ही रहेगा अगर इसमें मैं additionally N molecule star दूँ जो monomer मैंने starting में लिया था उसी के तो मेरे पास एक chain बननी शुरू हो जाएगी जैसे कि यहां पर बन गई है नीचे मैं देख सकती हूँ कि मेरे पास N molecule step मैंने डाले इसी monomer के जिसके पास electron withdrawing group साथ में अटेश्ट है तो मेरे पास नीचे एक polymer types बनके आ गया और एक मैं बोल सकती हूँ कि carbonine polymer बनके आ गया जिसमें एक carbon के बास negatively charged species है इसके next step में बढ़ते हैं जो है chain termination step chain termination step में हमने last में सिरफ क्यूंकि हमने शुरू में बेस की addition करी थी तो इस बेस की addition को निका कर लिया था वो हमने इसमें वापस involved करवाना है तो last step में मैं H positive की addition करवा दोंगी जैसे ही मैं यहां पे H positive की addition करवाऊंगी जो मेरे पास CH negative यहां पे carbonine बना हुआ था वहां से negatively charged हट जाएगा और H positive acquire कर लेगा और मेरे पास एक simple polymer बनके आ जाएगा यह थी आज अनाइनिक addition polymerization के step के mechanisms अगर आपको यह वीडियो मेरी पसंद आई हो तो like करें, share करें इसे जितना हो सकता है और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलेगा, thanks for watching